दोस्तों नमस्कार, मैं अमरिंदर पटेल। इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज उत्तर प्रदेश की राजनीति से निकल के आ रही है और समाजवादी पार्टी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी और भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत बड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। खास तौर पर दिनेश लाल यादव निरहुआ को बहुत बड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। ये खबर आपको बताते चले कि बाहुबली विधायक ramakant Yadav की सशर्त जमानत हाईकोर्ट ने मंजूर कर ली है। छः छः माह से जेल में बंद थे। आपको बताते चले कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बाहुबली विधायक ramakant Yadav की सशर्त जमानत मंजूर कर ली है। इन पर उन्नीस सौ अट्ठानबे के दौरान आजमगढ़ लोकसभा चुनाव के दौरान बसपा प्रत्याशी अकबर अहमद डम्पी तथा उनके समर्थकों के बीच विवाद तथा फायरिंग से कानून व्यवस्था ध्वस्त होने का लेकर फूलपुर कोतवाली में एफआईआर दर्ज है। मुकदमे का विचारण चल रहा है। याच, याचिका को याची को जमानत पर रिहा किया गया है। कोर्ट ने हाजिर कोर्ट में हाजिर न होने पर उनके खिलाफ गैर जमान जमानती वारंट जारी हुआ था और उन्होंने कोर्ट में समर्पण जो कि किया था। बता दें कि बाहुबली विधायक ramakant Yadav 25 जुलाई 2022 से जेल में बंद है। कोर्ट ने कहा जो कि इसका आपराधिक इतिहास है, किंतु इस मामले में पहले जमानत मिली थी। विवाद ऐसा नहीं है जिसमें उसे जेल में रखा जाए। याची मतलब ramakant Yadav जमानत पाने का हकदार हैं। यह आदेश न्यायमूर्ति डीके सिंह ने दिया। बहुत बड़ी अपडेट आ रही है उत्तर प्रदेश के मतलब शेरे पूर्वांचल के नाम से प्रसिद्ध ramakant Yadav का एक रसूख रहा है उत्तर प्रदेश की राजनीति में। पूर्वांचल जो सेक्टर है और ख़ास तौर पर आजमगढ़ में दिनेश लाल यादव निरहुआ जहां से सांसद है, आने वाला 2024 में मैं आपको बताऊं कि उपचुनाव में दिनेश लाल यादव निरहुआ तो जीत गए थे, लेकिन जो फूलपुर विधानसभा से एमएलए है ramakant Yadav, मतलब विधायक हैं समाजवादी पार्टी के, वो फूलपुर का जो विधान <coughs> विधानसभा क्षेत्र है वो लोकसभा उपचुनाव 2022 में जो हुआ था, जिसमें धर्मेंद्र यादव को पटकनी दिए थे जो कि दिनेश लाल यादव निरहुआ ने, फूलपुर विधानसभा उसमें नहीं आता, थोड़ा सा हट के बताते चले कि ramakant Yadav के एक अलग रसू रसूख है। पिछड़ों और दलितों के मसीहा कहे जाते हैं ramakant Yadav, जो वहाँ की ग्राउंड रिपोर्ट में बता रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी के लिए 2024 में 2022 के चुनाव में ramakant Yadav ने एक ऐलान किया था कि अगर 10 की 10 विधानसभा सीट समाजवादी पार्टी को अगर नहीं जिताया तो राजनीति करना छोड़ दूंगा, और हुआ वैसे ही। ramakant Yadav ने लाठी उठी लेकर जो है कि ईवीएम की रखवाली भी किए कराए थे अपने कार्यकर्ताओं से, बहुत बड़ा हंगामा भी हुआ था, वो अलग विषय है। लेकिन ramakant Yadav का जो रसूख है, पिछड़ों और दलितों की एक आवाज़ ramakant Yadav हैं, जो, जो वहाँ के लोगों का कहना है। तो इस तरह से अब 2024 को लेकर जिस तरह से ऐलान जंग छिड़ी है, ramakant Yadav बाहर आ, आ गए हैं। अब आने वाला समय जो समाजवादी पार्टी के लिए ये शुभ संकेत बताया जा रहा है। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।